तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वेड फिल्म के शुरुआती उनतीस दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में और बात करेंगे कि मराठी फिल्म यानी कि वेड ने अपने शुरुआती 28 दिनों के अंदर बॉक्स ऑफिस पर से टोटल कितने रुपए की कमाई करी, वहीं यह फिल्म जो है अपने उनतीसवें दिन कितने रुपए का कलेक्शन कर रही है। तो दोस्तों आपको बता दूं कि वेड जो कि एक मराठी फिल्म है जो कि साल 2019 में रिलीज़ हुई तेलुगु फिल्म यानी कि मजीली का ऑफिशियल मराठी रीमेक है। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं Riteish Deshmukh और उनके साथ देखने को मिल रही है उनकी वाइफ यानी कि Genelia देशमुख। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म को डायरेक्ट भी खुद Riteish Deshmukh ने ही किया है। साथ ही साथ इसी के चलते इस फिल्म का जो बजट है वो काफ़ी कम है। जी हाँ दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म का जो बजट बताया जा रहा है वो बताया जा रहा है लगभग सात करोड़ रुपए का। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म ने जो है अपने शुरुआती अट्ठाईस दिनों में यानी कि शुरुआती चार हफ्तों के अंदर जो है all India total net collection कर लिया है लगभग छप्पन करोड़ इक्यावन लाख रुपए का। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म का शुरुआती अट्ठाईस दिनों का all India total gross collection हो चुका है लगभग छियासठ करोड़ सत्तर लाख रुपए का। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि यह फिल्म जो है अपने उनतीसवें दिन all India total net collection कर रही है लगभग पंद्रह लाख रुपए का। वहीं इस फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन हो रहा है लगभग बीस लाख रुपए का। और दोस्तों आपको बता दूं कि यह फिल्म जो है इंडियन बॉक्स ऑफिस पर से जो है एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हो चुकी है। साथ ही साथ यह फिल्म मराठी इंडस्ट्री की जो है सेकंड हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म भी बन चुकी है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दूं कि यह फिल्म Riteish Deshmukh के कैरियर की as a actor highest solo film भी बन चुकी है। जी हाँ दोस्तों आपको बता दूं कि एज ए एक्टर यह फिल्म जो है Riteish Deshmukh के सोलो कैरियर की एक हाईएस्ट सोलो फिल्म भी बन चुकी है। हालांकि दोस्तों आप बताओ कि आपको क्या लगता है कि यह फिल्म अभी लाइफ टाइम में कितने रुपए की कमाई करेगी, हमें भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।